Hello everyone, welcome back to my channel easy life with Varsha. तो हाजिर हूँ एक नए प्रोडक्ट का रिव्यू लेकर। नए क्या, रोज़ ही नया ही प्रोडक्ट होता है। तो आज का जो मेरा प्रोडक्ट है वो है मामा अर्थ का glow face serum, sorry serum plus foundation है। मामा अर्थ का ग्लो serum foundation है। मैंने इसके बारे में बहुत सुना था, बहुत सारे वीडियोस देखे तो काफ़ी अच्छा था। मैंने सोचा मैं भी ऑर्डर करती हूँ, मैं भी मंगाती हूँ। तो मैंने ये मंगाया है। ये आप देख सकते हैं, इस तरीके की पैकेजिंग है इसकी। इसमें है विटामिन सी और टर्मरिक, ठीक है। इसमें दिया गया है टू एक्स Instant Glow, मतलब दो टोन तक आपके स्किन को ग्लो ग्लोइंग करता है। बारह घंटे की कवरेज देता है आपको, बारह घंटे तक चलता है। थर्टी एम एल का है ये, मेड सेफ है। वैसे तो इनके सारे प्रोडक्ट सेफ ही होते हैं। इसमें दिया गया है provides perfect coverage, perfect coverage देता है। Suits for all Indian skin tone, dermatologically tested है, ठीक है। बात करूँ मैं इसके इंग्रेडिएंट की, तो इंग्रेडिएंट इसमें कहीं भी मेंशन नहीं है। और प्राइस है इसका फाइव नाइन्टी नाइन रुपीज़ का, जो कि काफ़ी कॉस्टली है। और चलिए देख लेते हैं कि अंदर क्या है इसके। तो इसकी पैकेजिंग बहुत बहुत ही ज़्यादा सुंदर है। इसमें यहाँ पे एक मिनट, ये देखिए, ये ग्लास जार जैसा आया है, रिसीव हुआ है। तो ये तो बहुत सुंदर लगा मुझे। और अंदर भी इसके ये देखिए इस तरीके से, तो ये ये तो बहुत सुंदर पैकेजिंग तो बहुत ही सुंदर है इनकी। अब चलिए देख लेते हैं इसका टेक्सचर क्या है, कैसा है। इनके इंग्रेडिएंट कोई भी मेंशन नहीं है तो मैं ये बता नहीं सकती हूँ कि ये सेफ़ है कि नहीं। वैसे इंग्रेडिएंट्स देना चाहिए, मामाअर्थ के प्रोडक्ट्स में इंग्रेडिएंट्स होते हैं, बट इसमें नहीं है। सिर्फ इसमें दिया गया है विटामिन सी एंड टर्मरिक, बाकी कोई भी इंग्रेडिएंट इसमें नहीं मेंशन है। तो मैं नहीं बता सकती कि क्या क्या है। सिर्फ यूज़ करने का डायरेक्शन इन्होंने दिया है कि बहुत ही पी साइज़ के अमाउंट, पी साइज़ अमाउंट लेना है और आपको अप्लाई करना है। तो चलिए, स्पैचुला जैसा है। वैसे मैंने पंपिंग फॉर्म में भी देखा है, पंप जैसा आता है, बट इसमें तो मुझे स्पैचुला जैसा मिला है और वो भी थोड़ा सा टेढ़ा है। या शायद ऐसी ही पैकेजिंग होती होगी, मुझे पता नहीं है, क्योंकि ये फर्स्ट टाइम मैंने मंगाया है। तो थोड़ा सा पी साइज़ उन्होंने अमाउंट बोला है, तो मैं इस साइड थोड़ा सा लगा के दिखाती हूँ आपको। इजीली ब्लेंडेबल है, ब्लेंड हो जा रहा है बहुत आराम से। और कवरेज आप देख सकते हैं, हाई कवरेज नहीं है, ठीक है, डेली यूज़ के लिए ठीक है, ऑफिस के लिए यूज़ कर सकते हैं आप, नॉर्मल पार्टी के लिए यूज़ कर सकते हैं। फुल कवरेज तो मुझे नहीं लग रहा है, तो मैं थोड़ा सा अपने फेस पे इसको लगा के दिखाती हूँ। उन्होंने पी अमाउंट उसमें मेंशन किया है, पी अमाउंट में तो कुछ भी नहीं होने वाला आई थिंक।
मैं इसको ब्लेंड करती हूँ। ब्लेंडिंग आसानी से नहीं हो रही है, आप देख रहे हैं। मुझे इसको लगता है ब्यूटी ब्लेंडर से नहीं, ब्रश से ब्लेंड करना पड़ेगा, क्योंकि प्रॉपर ब्लेंडिंग थोड़ा सा टाइम ले रहा है ब्लेंड होने में। ये आप देख सकते हैं, स्किन को इवन करता है, ये सच है, पर हाई कवरेज नहीं है। एक नेचुरल फिनिश, जैसे हम नेचुरल नॉर्मल फाउंडेशन यूज़ करते हैं, बीबी क्रीम यूज़ करते हैं, उस तरीके से है। आ, एक नेचुरल सा फ्री, काफ़ी स्टिकी लग रहा है मुझे, सीरम बेस्ड है फाउंडेशन शायद इस वजह से। थोड़ा सा मैं देख लेती हूँ कि इस तरफ आपको थोड़े थोड़े से दाग दिख रहे होंगे, तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा अप्लाई करके आपको दिखाती हूँ कि क्या आपके जो ये कवर हो सकते हैं। ये तो टच करते ही निकल गया फाउंडेशन, मतलब बिल्कुल भी transfer proof नहीं है और इतनी अच्छी हाई कवरेज भी नहीं है। आप देख सकते हैं ये पूरा दिख रहा है, तो बहुत ज़्यादा कवरेज नहीं है। शायद हम एक बार और अप्लाई करते हैं इसके ऊपर, दो कोड में शायद थोड़ा सा डिफरेंस आए। एक और कोड अप्लाई करके दिखाती हूँ मैं आपको, यहाँ पे और यहाँ पे। तो फेस पे काफ़ी अच्छा सा ग्लो है, आप देख सकते हैं। यहाँ मैंने फाउंडेशन अप्लाई नहीं किया है तो ये इतना फेस काफ़ी ग्लोइंग आपको लग रहा होगा। तो ग्लो बहुत अच्छा है इसमें। उसमें उन्होंने जो मेंशन किया है कि दो टोन तक, तो यस दो टोन तक काफ़ी अच्छी कवरेज है, सॉरी ग्लोइंग है, अच्छा सा ग्लो दिया है फेस पे, एक नेचुरल सा ग्लो है। लेकिन अगर आप सिंगल कोड अप्लाई करते हैं, क्योंकि जब डबल कोड हम अप्लाई करते हैं ना तो ऐसा लगता है हमने बहुत सारा मेकअप थोप लिया है। और एक और चीज़ है कि आपको इसको अप्लाई करने के बाद लाइक लग रहा है कि कुछ मॉइस्चराइज़र जैसा अप्लाई किया है।
अगेन मैं बोलूँगी कि मुझे इसको ब्लेंडिंग में मुझे थोड़ा सा स्टिकी सा लग रहा है ये। ग्लोइंग तो बहुत है, काफ़ी ग्लोइंग लग रहा है मुझे मेरा फेस अभी। काफ़ी अच्छा लग रहा है, ग्लो बहुत अच्छा है, बट ये transfer proof है कि नहीं, चलिए ये देख लेते हैं। और अगर आपको इसके साथ हाई कवरेज चाहिए तो मुझे लगता है कि आपको काफ़ी अमाउंट में इसको अप्लाई करना पड़ेगा, और एक नेचुरल ग्लो चाहिए तो बस थोड़ा सा अप्लाई कर सकते हैं जैसे आप बीबी क्रीम यूज़ करते हैं। अभी हम टिश्यू के हेल्प से जानेंगे कि ये transfer proof है या नहीं। वैसे तो मैंने फिंगर अपना यूज़ करके आपको दिखाई दिया था, पर फिर भी transfer proof तो नहीं लग रहा है। अब मैं अपना, यस, पहले मैंने अपने फिंगर को टच किया था तो आपने देखा था कि वो वहाँ से प्रोडक्ट हट गया था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। तो बिल्कुल नहीं, transfer proof नहीं है। हाँ, थोड़ा सा सेट होने में टाइम लगता है। जब ये सेट हो जाएगा, मुझे ऐसा लगता है कि सेट हो जाएगा, क्योंकि मैंने किसी का वीडियो देखा था तो उन्होंने बोला था कि उन्होंने जैसे ही टिश्यू लगाया तो उसमें पूरा प्रोडक्ट आ गया था, इसलिए मैं भी चेक कर रही थी, बट जेन्युइनली नहीं आया प्रोडक्ट। मुझे लगता है थोड़ा टाइम लेता है, जब फाउंडेशन अच्छे से सेट हो जाता है तो वो नहीं आएगा वापस से। आप चाहें तो थोड़ा सा मैं ये थोड़ा सा प्रेस कर करके फिर आपको दिखाती हूँ। दिख रहा है आपको? तो transfer proof है, फाउंडेशन नहीं निकल रहा है जहाँ जहाँ भी मैंने अप्लाई किया है। जैसे ही मैंने अप्लाई किया था उसके बाद मैंने फिंगर अपनी टच की थी तो ट्रांसफ़र तब हो गया था, बट अभी नहीं हो रहा है, ये आप देख सकते हैं। हाँ, थोड़ा सा स्टिकी लग रहा है मुझे, लेकिन transfer proof है। अब चेक कर लेते हैं कि क्या ये वाटर प्रूफ है। वैसे इसमें मेंशन भी नहीं है वाटर प्रूफ है कि नहीं, या लंबे समय तक चलेगा कि नहीं। तो मैं थोड़ा सा रोज़ वाटर स्प्रे करूँगी अपने फेस पे, उसके बाद देखेंगे कि फाउंडेशन टिकता है या नहीं। फाउंडेशन को सेट करने के लिए मैंने ये इतनी क्वांटिटी में आपको भी स्प्रे करना पड़ेगा। थोड़ा सा सूखने के बाद हम चेक करेंगे कि फाउंडेशन सेट हुआ है या फिर पूरा ही निकल गया है।
हल्का हल्का सा, ज़्यादा नहीं लेकिन फिर भी निकल रहा है ये। तो बहुत ज़्यादा हाई कवरेज नहीं है और बहुत ज़्यादा लंबे समय तक चलने वाला भी नहीं है। बारह घंटे इन्होंने मेंशन किया है, बट मुझे नहीं लगता बारह घंटे, या फिर अब आप प्रॉपर स्टेप्स फॉलो करते हैं, स्टेप बाय स्टेप मेकअप करते हैं सारी चीज़ें, तो हो सकता है कि आ, इसके ऊपर आप अपना पाउडर यूज़ कर लें, पाउडर से सेट कर लें तो ना निकले, नहीं तो बारह घंटे तक तो नहीं चलेगा, इतना लंबा नहीं, लेकिन हाँ नॉर्मल ठीक है। डेली यूज़ के लिए आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको आपकी स्किन ग्लोइंग चाहिए, अगर आपको एक से दो टोन तक स्किन ग्लोइंग चाहिए तो ग्लो के लिए काफ़ी अच्छा है, Instant Glow देता है। आप देख ही सकते हैं मेरी नेक की स्किन और मेरे फेस पे कितना डिफरेंस दिख रहा है इस वक्त। तो बाकी पार्टी वेयर नहीं, अगर स्टेप बाय स्टेप जैसे मैंने बताया, अगर ऐसे आप करते हैं मेकअप तो आप पार्टी वगैरह में यूज़ कर सकते हैं। लंबे समय के लिए नहीं, अगर हाई कवरेज चाहिए तो उसके लिए नहीं है। डेली यूज़ के लिए, डेली बेसिस के लिए, ऑफिस के लिए आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और एक अच्छा सा ग्लो देता है, Instant Glow देता है और कवरेज भी ठीक ठाक है डेली के लिए। हाई कवरेज नहीं है, हाई कवरेज चाहिए तो आपको थोड़ा सा क्वांटिटी ज़्यादा लेना पड़ेगा। तो ये था मेरा रिव्यू, आई होप कि आप सबको पसंद आया होगा। शेड की इसकी मैंने शेड है इसका ज़ीरो वन आइवरी, तो आपका जो शेड है आप उसके अकॉर्डिंग इसके एट शेड्स अवेलेबल हैं, जो आपको चाहें वो ऑर्डर कर सकते हैं। अगर आपको लिंक चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगी। तो ये था मेरा रिव्यू, आई होप कि आप सबको पसंद आया होगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।